दोस्तों, नहाने से बस 10 से 15 मिनट पहले आपको इसे अपने बालों में लगाना है। उसके बाद आपको Shampoo नहीं करना, क्योंकि इसी में हम थोड़ा सा Shampoo मिक्स कर लेंगे ताकि इसका कलर भी आपके बालों में बहुत अच्छे से वर्क कर जाए और आपको बाद में Shampoo करने की ज़रूरत ना पड़े। बहुत ही ईजी और इफेक्टिव रेमेडी लेकर के आई हूँ। जैसे मेरे चैनल का नाम है ईजी एंड smart way. दोस्तों, हमेशा ही कोशिश करती हूँ आपके साथ ऐसी रेमेडी शेयर करूँ जो कि बनाने में, लगाने में बहुत ज़्यादा ईजी और सभी उसका इस्तेमाल कर सकें, चाहे उनके पास बिल्कुल भी टाइम ना हो तब भी आप इस रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ यहाँ पर पाँच चम्मच कलौंजी और इसको बहुत अच्छे से मैं भून लूँगी। मैं थोड़ा सा ज़्यादा बना रही हूँ, यहाँ पर दो चम्मच का ही यूज़ होगा, तो आप चाहें दो चम्मच कलौंजी ले लें। दोस्तों, कलौंजी में भरपूर मात्रा में antioxidant, fatty acids, vitamin A, B, C, vitamin B twelve, potassium, sodium, iron, phosphorus, calcium, इतनी ज़्यादा चीज़ें होती हैं कि आपके सफ़ेद बालों को काला करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दियर वर्क करता है। हमारे बालों को रूट से ब्लैक करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो इसको बहुत अच्छे से रोस्ट कर देंगे। मैंने पहले भी कई सारी रेमेडीज़ में इसका इस्तेमाल आपको बताया है दोस्तों, बहुत ही गजब के रिजल्ट देते हैं ये। और इसको आपको काफ़ी अच्छे से रोस्ट कर लेना है जब इसमें बहुत अच्छे से धुआँ आने लगे और हाथ से अच्छा से पिचने लगे। इसमें आपको ऑयल भी रिलीज़ होता दिखाई देगा। आप चाहें तो लोहे के बर्तन में कर लें, आप चाहें तो नॉर्मल बर्तन में भी कर सकते हैं इस प्रोसेस को, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब मैं आपको दिखा रही हूँ, देख सकते हैं आप, ये अभी देखते थोड़े से ये हार्ड है, अभी बहुत अच्छे से तैयार नहीं हुए, तो थोड़ा सा और भूनेंगे। जब ये हाथ से पिचने लगे, ब्लैक होने लगे, तब तक आप इसको भून लेंगे। तो अब मैं इसको थोड़ा सा और रोस्ट कर ले रही हूँ। मैंने गैस को फिर से ऑन कर लिया है और अब इसको बहुत अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। और जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, आप देख सकते हैं आप पलटे पर भी मेरा ये अच्छे से चिपकने लगा है। और अब आप देख सकते हैं हाथ से मैं इसको मैश कर रही हूँ तो बहुत अच्छे से मैश हो रहा है, काफ़ी अच्छे से ब्लैक पिगमेंट अपना रिलीज कर रहा है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, पानी डालकर भी धोएंगे तो ये आपके हाथों से, आपके बालों से जाने वाला नहीं है दोस्तों। बहुत ही गजब का, बहुत ही पावरफुल ये हेयर डाई बन करके आपकी तैयार हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मैं क्लियरली दिखा रही हूँ। इसमें अपना नेचुरल ऑयल भी होता है, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा Shampoo भी ऐड करेंगे ताकि आपके बालों से हल्का सा रिंस भी हो जाए ये और आपकी ब्लैकनेस भी बालों से ना जाए। तो मैंने इसको मिक्सर ग्राइंडर में ऐड कर लिया है और अब बहुत अच्छे से इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। पाउडर मोटा ना रहे इस बात का ध्यान रखिएगा। ये देख सकते हैं आप जार में पूरी तरह से लग चुका है और इसका थोड़ा थोड़ा ऑयल भी यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा यहाँ पर गीलापन आपको दिख रहा होगा जार में ही। तो ये इस तरह से अपना ऑयल रिलीज कर दे। अब यहाँ पर मैं एक और बर्तन ले रही हूँ, यहाँ पर लोहे का बर्तन नहीं लेना, इस बात का ध्यान रखिए। इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा इंडिगो पाउडर। आपके पास अगर इंडिगो पाउडर है, अगर आप कंफर्टेबल हैं इंडिगो पाउडर के लिए तो इंडिगो पाउडर ही ऐड करना है। अगर आपको कुछ दिक्कत है इंडिगो पाउडर से या फिर आपके बालों पर अच्छे से मतलब थोड़ी सी भी कोटिंग नहीं है, बिल्कुल प्योर वाइट है, तो आप यहाँ पर थोड़ी सी मेहंदी और इंडिगो पाउडर मिक्स करके ले लीजिएगा। मैंने थोड़ा सा इंडिगो पाउडर लिया है करीब बस दो चम्मच और इसको बहुत हल्का, बहुत हल्का, मतलब बिल्कुल भी आपको तेज़ इसको फ्लेम को करना ही नहीं है, बहुत हल्का एक से दो मिनट बाद इसको गर्म करना है, आप ये समझ लीजिए। अब देखिए थोड़ा सा हल्का सा रोस्ट करते ही मैं इसको गैस को ऑफ कर दूंगी और ये हमारा रोस्ट हो चुका है, मतलब गर्म हो चुका है, ताकि अपनी जो कलर है बहुत अच्छे से रिलीज़ कर दे। और ये हमारा यहाँ पर पाउडर बन करके तैयार हो चुका है। मैंने बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है।
तो मैंने लिया है दो चम्मच कलौंजी का पाउडर और दो चम्मच इंडिगो पाउडर। अब इसमें हमें ऐड करना है एलोवेरा जेल। मेरे पास एलोवेरा जूस है, अगर आपके पास एलोवेरा जूस है या फिर आपके पास फ्रेश एलोवेरा है उसका आप जूस निकाल लीजिएगा। मैं यहाँ पर एलोवेरा जूस मतलब कंज्यूम वगैरह भी करती रहती हूँ तो मेरे पास अवेलेबल है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है करीब दो से ढाई चम्मच एलोवेरा जूस और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा गर्म पानी। गर्म पानी लेना ज़रूरी है, अगर आप नॉर्मल पानी ले लेंगे तो ये अपना कलर कलर जो है इंडिगो अच्छे से रिलीज़ नहीं कर पाएगा और ये इसके साथ भी अच्छे से मर्ज नहीं हो पाएगा कलौंजी के पाउडर के साथ। तो यहाँ पर मैं इसको मिक्स करूँ तो देखिए अभी इतना मिक्स हुआ है। तो एलोवेरा जेल हमने थोड़ा लिया है, सारा एलोवेरा जेल में मिक्स नहीं करना, गर्म पानी इसमें ज़रूर से ऐड करना है। तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी ऐड कर लीजिए और आपकी ये हेयर डाई लगभग बन करके तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हैं तुरंत ही इंडिगो ने अपना कलर जो है रिलीज़ कर दिया है और इसकी ब्लैकनेस आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा है। कोई हमने लोहे के बर्तन में इसको नहीं लिया और ये बहुत अच्छे से कलर अपना रिलीज़ कर रहा है। जो हमारा कलौंजी पाउडर होता है थोड़ी सी इसमें गुठलियाँ सी रह जाती हैं तो इसको मैश बहुत अच्छे से करिएगा, चाहे आप हाथ का इस्तेमाल करें। मेरा भी स्पून से बहुत अच्छे से नहीं हो रहा था तो हाथ से इसको अच्छे से अब मिक्स कर लीजिएगा। अब आप देख सकते हैं इसकी ब्लैकनेस कितनी ज़्यादा हाथों पर दिखाई दे रही है। इसी तरह से बालों पर भी आपके कवरेज बहुत अच्छी दे देगा। आप चाहें तो इसको ऐसे भी अपने बालों पर लगा सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा इसमें Shampoo ऐड कर रही हूँ ताकि बाद में Shampoo की ज़रूरत भी ना पड़े और ये कलर भी अपना बहुत अच्छे से इसमें इन्फ्यूज़ कर दे। तो मैं यहाँ पर दो पंप के करीब Shampoo ले लूँगी। दोस्तों कोशिश कीजिए कि केमिकल फ्री Shampoo का आप इस्तेमाल करें। जो मैं Shampoo इस्तेमाल करूँ ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, हब साइम्स का है, थोड़ा सा कॉस्ट इसकी ज़्यादा है, थोड़ी सी ज़्यादा है, ज़्यादा बहुत ज़्यादा भी नहीं है। तो अगर आप चाहें तो इसको भी ले सकते हैं और आप चाहें तो जो मर्जी Shampoo ले लें, लेकिन उसमें केमिकल ज़्यादा ना हो इस बात का ध्यान रखें। नॉर्मल रेगुलर में भी आपको हल्के केमिकल फ्री Shampoo का ही इस्तेमाल करना है। दो पंप के करीब मैंने यहाँ पर Shampoo ले लिया है। पूरे बालों में इसको अच्छे से अप्लाई कर लें।
दोस्तों।
बहुत ही ईजी तरीका है। इस तरह से अगर आप अपने बालों में रेगुलरली इसका इस्तेमाल करते रहेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको कवरेज मिलती चली जाएगी। आपके सफ़ेद बाल भी जो हो रहे हैं वो वहीं रुक जाएंगे, धीरे धीरे काले होने भी स्टार्ट होंगे। तो देख सकते हैं आप पूरे बालों में इसको अप्लाई करना है। मैंने जो पाउडर बनाया है कलौंजी का बिल्कुल फाइन है, तो इसका एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा। अगर आपका थोड़ा सा दरदरा रह जाता है, वैसे तो रहेगा नहीं क्योंकि कलौंजी बहुत अच्छे से मैश हो जाती है, तो आप इसको मतलब लगाइएगा हाथों के हेल्प से ही। मैं ये ज़रूर कहूँगी क्योंकि हाथों की हेल्प से लगाने से क्या है, ये बहुत अच्छे से ना आपस में मर्ज हो जाएंगे और ये आपके बालों में एप्लीकेशन अच्छे से होंगे। ये आपको किसी टूथ ब्रश से या फिर एप्लीकेटर ब्रश से नहीं लगाना है, हाथों के ही इस्तेमाल से आपको लगाना है। आप चाहें तो हाथ पे हाथों को कवर कर लें किसी पॉलीथीन से या फिर किसी ग्लव से। तो यहाँ पर मैं इसको हाथ भी आपको दिखा रही हूँ कितनी अच्छी कवरेज इसकी हाथों पर आ रही है।
और अच्छी खासी लेयर इसकी लगानी है, पूरा भर भर के मैं इसको लगा रही हूँ, आप देख सकते हो पूरी मोटी लेयर इसकी आपको फैला देनी है पूरे बालों पर। मैं ज़्यादातर आगे ही लगा रही हूँ क्योंकि आगे की तरफ से ही मेरे बाल जो हैं ज़्यादा वाइट हैं, तो आगे की तरफ फेस वॉश वगैरह करने से भी थोड़े से जल्दी हो जाते हैं, मतलब डाई वगैरह भी आपने करी है तो वो निकल जाती है। तो इसको आपको जहाँ रिक्वायरमेंट है वहाँ लगा लें, पूरे बालों में लगाने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ आपको ज़रूरत है वहाँ इसको ज़्यादा लगा लीजिएगा। तो देख सकते हो अच्छे से लगाने के बाद आपको बस पंद्रह मिनट इसको छोड़ना है और बस प्लेन वाटर से रिंस करना है। इसके बाद आपको कोई Shampoo वगैरह नहीं करना और ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी आपको। जो हमने Shampoo इसमें ऐड करा था थोड़ा सा वो सफिशिएंट रहेगा। अगर आप ज़्यादा Shampoo कर देंगे तो फिर बहुत अच्छी कवरेज आपको हो सकता है ना मिले, वैसे तो मिल जाएगी, लेकिन फिर भी मैं कहूँगी कि माइल्ड Shampoo का ही इस्तेमाल कीजिएगा। और इसको मैं आप रख रही हूँ और बस उसके बाद मैं आपको हेयर वॉश करके दिखाती हूँ कि कैसे रहे हैं रिज़ल्ट इसके बालों। तो अभी आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बालों को इसने ब्लैक करा है, कहीं से भी कोई बाल मेरा बिल्कुल भी वाइट नहीं है, ऑरेंज नहीं है, ब्राउन नहीं है। बहुत अच्छी कवरेज इससे मिल जाएगी आपको दोस्तों। बहुत ही गजब की रेमेडी है, बहुत ही आसान रेमेडी है। इसको बना करके ट्राई ज़रूर से कीजिएगा और आपको बेहतरीन रिजल्ट इससे मिलने वाले हैं। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को पसंद करा है तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा दोस्तों, और इसी तरह से अपना सपोर्ट मुझे देते रहें। आगे भी और ज़्यादा मेहनत करके आपके लिए बहुत अच्छे वीडियोज़ लेकर के मैं आती रहूँ। अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और छोटे बच्चे भी आजकल बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में हैं क्योंकि बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद हो रहे हैं, तो इन रेमेडीज़ का इस्तेमाल करें। केमिकल की तरफ बिल्कुल ना जाएं, बिल्कुल भी ना जाएं। इन चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे तो आपको रिज़ल्ट बहुत ज़रूर मिलेंगे, बहुत अच्छे मिलेंगे। अपना ध्यान रखें, नेचर की तरफ जाएं, नेचर से जुड़ें, नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करें। Stay healthy, stay safe, love you all, keep watching, bye bye.